असलाम वालेकुम फ्रेंड्स मैं आफ्रीन और आज मैं बना रही हूँ उड़द गोष्ट यह बिजनौर की बहुत ही मश्रूर रेसिपी है यह शादियों में बनती है और मैं बिल्कुल उसी स्टाइल से बनाना बताऊंगे लेकिन वह भी बहुत ही आसान तरीके से तो चलो मैं शुरू करते हैं बिस्मिल्लाई रख्मानी रहीम तो यहां पर सबसे पहले मैंने यह उड़द ले लिए हैं उड़द लगबग 300 ग्राम लिए है मैंने और इन्हें एक घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था था कि एक मुलाइम हो जाए अगर आपके पास टाइम न चल्दी से नहीं घंटे हैं इसीए तो मैं उड़द को अलग गलाउंगी और गोष्ट को अलग पकाऊंगी सबसे सब्से पहले मैं उड़द सक्य नंग क्रों रख्माश् यह दो लाल मिर्ची थी साबित वह भी इसमें एट कर दी है और दो से तीन टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें आइट कर दिया है और तीन ग्लास में फुल भर के पानी आट कर दूगी ताकि जो उड़ाद है वो जले नहीं और अच्छी थार से गल जाए और अब मैं कुकर क कैसे बनाओंगी बता देती हुँ यहां पर मैंने आधा किलो गोष्ट लिया है इसमें मैं एट करूंगी तीन वीडेम साइस के प्याज लिये है और एक चोटा सा टमाटर लिया है एक बड़ी लाइची लिया है और एक चमश लिया है मैंने भर कर जीरा तो सबसे पहले मैं इक चमश गर दें से ड्ली ते गोश्ट को और जो प्याज लिया थे मैंने वह खुच कर दूंगी साथ ही समय मैं एक टमाटर कॉतकिया हूँ और एक चमश लिया है मैं आदक लगे लिया है इसमें गड़ी लाइची वह एडोगी एक चमश एड कर दूंगी मैं स्क्रस्ण ज और फूर्थ स्पून के गरीब मैं अट एक चुटकी हल्दी है करीब साथ ही मैं एक चुमश नमक एट कर दिया है और अधा कप मैं इसमें ऐड़ कर रही हूँ एक ग्लास फूल भरके मैंने इसमें पानी एट कर दिया है ताके गोश्ट अच्छी तरह से गल जाए और इसमें मैं चार से पांच सेटी लगा लूँगी जब तक गोश्ट गल रहा है तो मैं उड़त चेक कर लेती हूँ कि गले है या नहीं मैंने एक उड़त का एक दाना उठाया इस तरह से उसे मसल के देख लेना है तो यहां पर यह बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुका था अब यहां पर एक मैशर ले लेना है और उसे अच्छी तरह से मैश कर लेना है मैश से ओपनीर इससे ऐब दाल गोटनी कर सकते हैं थोडी देर के लिए तो दिनके से मेश और यही नहाय सकर है कि अच्मती से अपर मैंने इसे अच्छी तरह से मैश पिल एक घटक हुआ है गोश्ट अच्छी तरह में 내 बूश्ट थे रशे हैं weूट बहुआ efat time पानी और इसको एक खॉल आने तक अच्छी तरह से पका लूँगी जब इसमें एक खॉल आ जाएगा तो इसमें मैं एट कर दूगी एक इंच का कटा हुआ अद्रक स्लाइस में और थोड़ा सा हरा धनिया हैंडफुल हरा धनिया इसमें एट कर दूगी और दो तीन हरी मिर्च कर सकते हैं और इसे अब मैं पकाऊंगी लो फ्लेम पर कुकर का लिड लगा दिया है मैंने और इसे लो फ्लेम पर कम से कम 20 मिनट के लिए पका लोगी इसे जितना धीमी आज पर आप पकाएंगे काफी टाइम तक उतना ही अच्छा है इसमें टेस्ट आएगा आप देख सकत करना बैल आइकन को ज़रूर पैस कर देना तक इसी तरह की असान रसेपी आप लोगों को मिल सके तो थैंक्स फॉर वाचिंग अल्ला हाफीज